हेलो एवरीवन, इंडियन हिस्ट्री की फिफ्टी थर्ड वीडियो होगी ये। Lucent GK के न्यू एडिशन को कवर कर रहे हैं हम लोग। जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हो उसमें अगर जनरल नॉलेज पूछा जाता है तो उसके लिए बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी Jainism देखेंगे। आपको पता है इंडियन हिस्ट्री को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, एंशियंट इंडिया, मेडाइवल इंडिया और मॉडर्न इंडिया। अभी एंशियंट इंडिया देख रहे हैं जो कि बिगनिंग से लेकर के डेथ ऑफ हर्षा का पीरियड हो गया। एंशियंट इंडिया में pre historic period, Harappan civilization, Vedic culture, Mahajanapada period ये देख चुके हैं हम लोग। अभी रिलीजियस मूवमेंट्स देख रहे हैं जिसमें दो रिलीजन जो थे वो फेमस हुए, कौन से कौन से, बुद्धिज्म और Jainism. आपको पता है रिलीजियस मूवमेंट्स जो है वो 600 बीसी से लेकर के 400 बीसी के पीरियड में देखने को मिला था। और बुद्धिज्म जो है ये हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अभी Jainism देखनी है, अभी जैन धर्म देखना है। इसमें कौन सी कौन सी टॉपिक कवर करनी है, तो 24 Tirthankaras, फिर महावीरा के लाइफ के बारे में पढ़नी है। आपको पता है कि Jainism के फाउंडर कौन है, महावीरा है, इन्होंने फाउंड करा था जैन धर्म को। और फिर Doctrine of Jainism पढ़ेंगे, Jain Literature पढ़ेंगे, Sects of Jainism पढ़ेंगे, Jain Architechture पढ़ेंगे और फिर लास्ट में रॉयल पैट्रॉन्स पढ़ेंगे, जो भी रॉयल फॉलोअर रहे जैन धर्म के उनके बारे में देखेंगे। सो, Jainism देखते हैं। जैन ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग 24 Tirthankaras आपको देखने को मिलेंगे Jainism में। आपको पता है कि बुद्धिज्म में अगर आप देखोगे तो एक गुरु हैं गौतम बुद्ध, लेकिन Jainism में कितने हैं, 24 गुरु हैं जैन ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग। और इन्हीं को क्या बोलते हैं, Tirthankaras. Tirthankaras का मतलब होता है ford maker across the stream of existence. जैसे फोर्ड आपको पता है, जैसे ये फोटो में जो आप देख रहे हो ये फोर्ड है, तो इस केस में जैसे नदी बह रही है रास्ते पे, तो अगर किसी ने पार कर ली तो वो उसको पता चल जाएगा कैसे पार करनी है और फिर वो दूसरे को गाइड कर सकता है। नदी के जगह पे लाइफ ले लो आप, उस केस में क्या होगा, एक बार जिस बंदे ने लाइफ के बारे में जानकारी ले ली, ज्ञान की प्राप्ति हो गई, रीबर्थ के साइकिल से वो ऊपर उठ गया, तो उस केस में उसको क्या बोलेंगे, तीर्थंकरा बोलेंगे, मीन्स फोर्ड मेकर। Now अब तीर्थंकरा आपको पता चल गया, 24 तीर्थंकरा हैं। तो पहले तीर्थंकर जो हैं वो कौन है, ऋषभ देव, इनको आदिनाथ भी आप बोल सकते हो। तो 24 तीर्थंकर हैं। सो 24 Tirthankaras के बारे में जान लेते हैं, उनका नाम देखेंगे और सिंबल, इससे ज़्यादा नहीं जानना है तो नाम और सिंबल के साथ देख लेते हैं। ऋषभ देव जो कि पहले तीर्थंकर हैं, उनका सिंबल क्या है, बुल मीन्स सांड। अजीतनाथ हो गए, इनका सिंबल है हाथी या एलिफेंट English में बोल सकते हो। संभवनाथ का सिंबल है घोड़ा। अभिनंदन नाथ का सिंबल है बंदर मीन्स मंकी। सु, सुमतिनाथ, इनका जो सिंबल है करल्यू मीन्स क्रॉस सारस, इसको मतलब एक तरह का पक्षी होता है। देन पद्म प्रभु, पद्म प्रभु जो है इनका सिंबल क्या है, रेड लोटस या फिर कमल, लाल कमल। Parshwanath, इनका जो सिंबल है वो क्या है, स्वास्तिक।
देन चंद्रजी प्रभु, तो चंद्रजी प्रभु का सिंबल क्या है? मून, चंद्रमा। सुविधिनाथ, इनका सिंबल है क्रोकोडाइल या फिर मगर बोल सकते हो आप, मगरमच्छ। देन शीतलनाथ, इनका श्रीवत्स या फिर कल्प वृक्ष आप बोल सकते हो। श्रेयांसनाथ, ये श्रेयांसनाथ ग्यारहवें है, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है बुक में। तो श्रेयांसनाथ का सिंबल क्या है? राइनासोरस, गेंडा। देन वासुपूज्य, इनका सिंबल है बफेलो, मीन्स भैंस हिंदी में बोल सकते हो। विमलनाथ का है बोर मीन्स सुअर। अनंतनाथ का फाल्कन, फाल्कन या फिर बाज बोल सकते हो आप। धर्मनाथ का वज्र हो गया। देन शांतिनाथ का हिरन या डियर बोल सकते हो। कुंथुनाथ का ही गॉट या फिर हिंदी में बकड़ा बोल सकते हो आप। देन अरनाथ, अरनाथ का सिंबल है फिश, मछली। मल्लीनाथ का सिंबल है वाटर पोट मीन्स कलश। देन मुनि, मुनि सुब्रनाथ, ये थोड़ा मिस्टेक है, तो मुनि सुब्रनाथ इनका नाम है, इनका नाम था और ये इनका सिंबल क्या है? टोटोटॉइज। देन नेमीनाथ का नीलकमल या फिर ब्लू लोटस आप बोल सकते हो। अरिष्ट नेनी, अरिष्ट नेमी, ये जो है इनका सिंबल क्या है? कोच सेल मीन्स शंख, शंख जो बजाते हैं वो शंख। देन Parshwanath, इनका सिंबल है सरपेंट मीन्स सांप। और महावीर स्वामी मीन्स महावीर जो लास्ट तीर्थंकर रहे, ट्वेंटी फोर्थ जो तीर्थंकर है उनका नाम क्या है, सॉरी उनका सिंबल क्या है? लायन, ठीक है, शेर है वैसे ही है। तो Jainism की अगर बात करें तो लास्ट तीर्थंकर कौन रहे? महावीरा। महावीरा का फोटो आप देख सकते हो। विष्णु पुराण और भगवत पुराण में ऋषभ, ऋषभ देव जो पहले तीर्थंकर है उनके बारे में डिस्क्राइब किया गया है, जानकारी दी गई है और बताया गया है कि ये इनकारनेशन है नारायण के, मीन्स नारायण के अवतार हैं। फिर दो जैन जो तीर्थंकर हैं, ऋषभ देव और अरिष्टानेमी, ये जो है अरिष्टानेमी और ऋषभ देव, इनका जिक्र किया गया है ऋग्वेद में है। उसके अलावा अगर आप देखो इनके बारे में ट्वेंटी फोर जो Tirthankaras हैं Parshwanath और महावीरा को छोड़ करके, तो जो बाईस Tirthankaras हैं उनके बारे में जानकारी उतनी नहीं है, और जो भी जानकारी है वो स्पष्ट रूप से नहीं है, वो एम्बिग्यूअस है। तो इस कारण से हम लोग दो जो तीर्थंकर हुए लास्ट ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ, उनके बारे में कुछ प्रूफ है, हिस्टोरिकल प्रूफ है, तो उन्हीं के बारे में देखेंगे। ट्वेंटी फोर्थ हो गए Parshwanath और ट्वेंटी फिफ्थ सॉरी ट्वेंटी थर्ड हो गए Parshwanath और ट्वेंटी फोर्थ हो गए महावीरा। तो Parshwanath के बारे में अगर देखें तो वो प्रिंस थे बनारस के, उन्होंने अपना घर छोड़ा और घर छोड़ने के बाद वो एक सन्यासी का लाइफ उन्हें उन्होंने स्टार्ट करा और फिर उनकी मृत्यु हो गई समेत शिखर, जो Parshwanath हिल के नाम से भी जाना जाता है, वहाँ पे। ये कहाँ है? ये है झारखंड में। झारखंड स्टेट आप देख रहे हो मैप में, तो झारखंड में एक डिस्ट्रिक्ट पड़ता है जिसका नाम क्या है? गिरिडीह। तो गिरिडीह में ये हिल पड़ता है Parshwanath, वहाँ पे इनकी मृत्यु हो गई। तो ये ध्यान में रखेंगे। अब Parshwanath ने कुछ टीचिंग्स दी, कुछ सिद्धांत दिया इन्होंने, जिसको चतुर्थ आप बोल सकते हो, मैं फोर मेन टीचिंग्स है, चतुर्थ सिद्धांत बोल सकते हो आप। तो इसमें क्या था, उन्होंने बोला कि अहिंसा अपनानी चाहिए, मीन्स नन इंजरी, किसी को हार्म नहीं करना चाहिए। सत्य मीन्स नन लाइंग, झूठ नहीं बोलना चाहिए। देन अस्तेय मीन्स नन स्टीलिंग, चोरी नहीं करना है। और अपरिग्रह, अपरिग्रह का क्या मतलब है? नन पोसेशन, मीन्स आपको कोई भी चीज़ जमा नहीं करनी है, पोजेस नहीं करना है, ठीक है। जैसे धन आप जमा नहीं कर करोगे, आप आपकी प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो नन पोसेशन, अपरिग्रह इन्होंने दिया Parshwanath ने। Parshwanath ये चार टीचिंग्स जो Parshwanath का था उसमें ऐड किया गया एक महावीरा के द्वारा, जो कौन सा है? ब्रह्मचर्य। तो इस तरह से कितना हो गया? पाँच। अब पांच टीचिंग हो गए। महावीरा के टाइम पे चार जो Parshwanath ने दिया था वो तो महावीरा ने लिया ही, कंटिन्यू किया ही, और एक इन्होंने ऐड करा, कौन सा? ब्रह्मचर्य, चेस्टिटी। तो ये ध्यान में रखेंगे। अब महावीरा के बारे में देख लेते हैं। महावीरा का जन्म हुआ 540 बीसी में। कहाँ पे हुआ था? तो कुंडग्राम में हुआ था। कुंडग्राम आपको वैशाली में मिलेगा, नियर वैशाली। वैशाली कहाँ है? बिहार में है। तो कुंडग्राम में इनका जन्म हुआ 540 बीसी में। और इनका जो सिंबल है ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, लायन है। वर्धमान इनके बचपन का नाम था, तो वर्धमान महा महावीरा भी इनको आप बोल सकते हो। इनके फादर का नाम था सिद्धार्थ, जो कि जंत्रिका क्षत्रिय क्लेन के हेड थे। और ये कहाँ था मिस? तो under Vajji, Vajji of Vaishali. Then Trishala जो इनकी माता थी, इनके मदर का नाम त्रिशला था, जो कि चेतका की बहन थी। चेटका कौन था? चेटका वैशाली का राजा था, तो उनकी बहन थी त्रिशला। इनका जो रिलेशन है वो बिंबिसार से भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि मगध का रूलर था उस टाइम पे। बिंबिसार जो थे, जिस टाइम पे महावीरा थे उस टाइम पे वो मगध के रूलर थे। और उन्होंने चेलना से शादी करी थी। और चेलना की, चेलना कौन थी? चेलना जो थी वो चेतका की बेटी थी। तो चेतका आपको पता है, चेतका की ही बहन कौन थी? त्रिशला। तो इस तरह से रिलेशन भी है बिंबिसार से महावीरा का, ये ध्यान में रखेंगे। और इनका जो मैरिज था, इनका शादी जो था वो किनसे हुआ था? यशोदा से हुआ था, जो कि समार वीरा किंग की बेटी थी। इनका एक, इनकी एक बेटी भी हुई, बेटी का नाम क्या था? अनोंजा, अनोंजा प्रियदर्शनी। तो अनोंजा प्रियदर्शनी की शादी हुई जमाली से, और जमाली जो है ये पहले डिसाइपल बने महावीरा के। तो ये भी ध्यान में रखेंगे कि अनोंजा जो कि महावीरा की बेटी थी, उनके हस्बैंड जो जिनका नाम जमाली था, वही पहले डिसाइपल बने महावीरा के। ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है कि who was the first disciple of Mahavira, तो उस केस में आपको ध्यान में रखनी है जमाली, जो कि उन्हीं का दामाद ही था महावीरा का। इन्होंने क्या करा, जब इन्होंने फैमिली को छोड़ा, इस फैमिली को छोड़ करके जब ये संन्यासी बन गए और ये ट्रुथ के सर्च में निकल गए, सच्चाई मतलब जीवन का जो सत्य है उसके बारे में जानने के लिए निकल गए, तो इनका एज उस टाइम पे तीस हुआ करता था। और ये जब इन्होंने घर छोड़ा था तो इनके फादर की डेथ हो गई थी। मीन्स जब फादर की डेथ हो गई थी उसके बाद इन्होंने घर छोड़ा था, अपने बड़े भाई से इजाज़त लेकर के इन्होंने घर छोड़ा था। जैसा कि आप अगर गौतम बुद्ध का देखो तो गौतम बुद्ध ने किसी को नहीं बताया था घर में, और उन्होंने अपना घर त्याग दिया था, लेकिन महावीरा इजाज़त लेके निकले थे। और इनके माता पिता तो थे ही नहीं, मीन्स फादर तो डेथ कर गए थे, माँ भी डेथ कर गई थी। तो जब ज्ञान की प्राप्ति के लिए भ्रमण कर रहे थे महावीरा, तभी इनकी मुलाकात मखाली गौशाला से हुई। मखाली गौशाला के साथ ये काफ़ी टाइम तक रहे, लेकिन उसके बाद कुछ डिफरेंसेस आ जाने के कारण मखाली गौशाला ने महावीरा को छोड़ दिया और उन्होंने फाउंड करा, मखाली गौशाला ने फाउंड करा आजीविका सेक्ट। तो ये भी कभी-कभी पूछ लेते हैं, ध्यान में रखेंगे कि who was the founder of Ajivika sect, Makkhali Gosala. बयालीस के एज में महावीरा को सुप्रीम नॉलेज की प्राप्ति हो गई, ज्ञान की प्राप्ति हो गई। कहाँ पे? जम्बिका ग्राम में। जम्बिका ग्राम में एक साल का पेड़ था, साल ट्री था, उसके नीचे ये बैठे हुए थे, तभी इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई। और ये पेड़ जो है, साल का ट्री जो है, ये रिजुपालिका रिवर के किनारे, नदी के किनारे आपको मिलेगा। वहाँ पे इन्होंने अटेंड करा सुप्रीम नॉलेज, और Jainism में क्या कहते हैं सुप्रीम नॉलेज को? कैवल्य। तो ध्यान में रखेंगे, कैवल्य की प्राप्ति हुई बयालीस के एज में महावीरा को, कहाँ पे? जम्बिका ग्राम में।
सुप्रीम नॉलेज अटेन करने के बाद महावीरा को अलग अलग नामों से जाना जाने लगा, जैसे कैवलीन, वैसा जिसको पूरी नॉलेज हो गई हो, जो ज्ञान की प्राप्ति कर चुका हो। जिना और जितेंद्रिया, जिसने अपने सेंसेस को कंक्वायर कर लिया हो, जिसका अपने सेंस पे कंट्रोल हो, उसको जीना या जितेंद्रिया बोलते हैं। निर्ग्रंथ, निर्ग्रंथ मीन्स जो सारे बंधन से मुक्त हो, free from all bonds. Arahant, blessed one इसका मतलब होता है। और महावीरा, महावीरा का क्या मतलब होता है? ब्रेव। और इनके जो फॉलोअर रहे, महावीरा के जो फॉलोअर रहे, उनको जैन तब से जाना जाने लगा। और इन्होंने अपना पहला सरमन पावा में दिया, जो कि इलेवन डिसाइपल्स जो थे इनके, उनको दिया। इलेवन जो डिसाइपल्स थे उनको गंधराज बोला जाता है या फिर गंधर्वाज, तो ये ध्यान में रखनी है आपको। इन्होंने जैन संघ फाउंड करा, जैन कम्यून फाउंड करा पावा में ही, और बहत्तर की एज में, सेवेंटी टू के एज में इनकी मृत्यु हो गई। कब? चार सौ अड़सठ बीसी में। और इनकी मृत्यु कहाँ हुई? पावापुरी। पावापुरी कहाँ पड़ता है? बिहार शरीफ में, जो कि बिहार में पड़ता है। तो ये ध्यान में रखेंगे। और इनके जो इलेवन डिसाइपल्स थे, इलेवन जो गंधरा गंधराज थे, उनमें से एक ही सरवाइव कर पाया। दस जो था वो महावीरा के रहते रहते दस की मृत्यु हो गई। तो एक जो सरवाइव कर गए, जो महावीरा के मृत्यु के बाद भी थे, उनका नाम क्या है? उनका नाम था Sudharma. Now doctrine of Jainism देख लेते हैं। Jainism की अगर बात करी जाए तो इसमें त्रिरत्न है, थ्री जेम्स ऑफ Jainism, और एम ऑफ लाइफ जो होना चाहिए, एम ऑफ एग्जिस्टेंस जो होना चाहिए, इन्हीं त्रिरत्ना को अटेंड करना होना चाहिए, ऐसा Jainism में बोला जाता है। तो ये क्या क्या है? तो सम्यक श्रद्धा या विश्वास, English में राइट फेथ बोल सकते हो। तो फेथ किस में करनी है, विश्वास किस में करनी है? तो Tirthankaras में, चौबीस जो Tirthankaras हैं उसमें आपको बिलीव करना है, विश्वास करना है, श्रद्धा रखनी है। दूसरा सम्यक ज्ञान, सम्यक ज्ञान मीन्स राइट नॉलेज, आपको सही ज्ञान होना चाहिए। किसका? जैन क्रीड का, जैन संप्रदाय का, Jainism के बारे में, जैन के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, राइट नॉलेज होना चाहिए, सम्यक ज्ञान होना चाहिए, संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए। तीसरा जो जेम है वो क्या है? तीसरा जो रत्न आप बोल सकते हो Jainism का, वो क्या है? सम्यक कर्म, मीन्स सम्यक कर्म या सम्यक आचरण बोल सकते हो, राइट एक्शन या कंडक्ट। तो वो क्या है कि आपको पांच जो वोज है Jainism की वो फॉलो करनी है। तो ये त्रिरत्ना है, आपको ध्यान में रखनी है। ये भी पूछ लेते हैं कभी-कभी कि what are the three gems of Jainism, तो आपको ध्यान में रखनी है सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक कर्म या आचरण। तो ये आप हिंदी में भी रख सकते हो, English में भी, राइट फेथ, राइट नॉलेज और राइट कंडक्ट या फिर एक्शन।
तो ये जो है थर्ड वन जो है, अपने आप बोलोगे कि ठीक है मैं बिलीव करता हूँ Tirthankaras में, जैन क्रीड के बारे में, जैन संप्रदाय के बारे में भी मैं जानकारी रख लूँगा, लेकिन सम्यक आचरण या सम्यक जो कर्म है वो कैसे मैं करूँगा, ये जो पांच वोज ऑफ Jainism है इसकी प्रैक्टिस मैं कैसे करूँगा, ये पांच वोज क्या क्या है तो वो देख लेते हैं। पांच जो वोज है ऑफ Jainism, इसको पंच महाव्रत रत बोलते हैं, तो वो क्या क्या है। तो आपको अहिंसा फॉलो करनी है, मीन्स किसी को हार्म नहीं पहुंचाना है, चाहे वो मनुष्य हो या जानवर, किसी को हार्म नहीं करना है। सत्य बोलना है, कभी झूठ नहीं बोलना है। अस्तेय मीन्स नॉन स्टीलिंग, चोरी नहीं करनी है आपको। फिर अपरिग्रह मीन्स नॉन पोसेशन, धन जमा नहीं करना है। फिर प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए, आप आप कोई भी चीज़ पोजेज नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये अपरिग्रह हो गया। और पांचवा जो कि महावीरा के द्वारा दिया गया था, ब्रह्मचर्य अपनानी है आपको, चेस्टिटी फॉलो करना है, तो ये ध्यान में रखनी है। नाउ आप बोलोगे चलो मैं ये सारे फॉलो करूँगा, तो ये फॉलो करने के बाद आपको क्या होगा, मोक्ष की प्राप्ति होगी। और ये चार वोज ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, या फिर English में बोलो तो non injury, non lying, non stealing, non possession. तो ये जो है ये Parshwanath के द्वारा दिया गया था। और पांचवा जो है ब्रह्मचर्य, चेस्टिटी, ये महावीरा के द्वारा दिया गया था। अब Jainism में अगर आप देखोगे तो पांच तरह का नॉलेज है। तो फाइव टाइप्स ऑफ नॉलेज क्या क्या है। मति ज्ञान, मति ज्ञान का क्या मतलब है, वैसा ज्ञान जो आप सेंस ऑर्गन के थ्रू या फिर माइंड के थ्रू आप अनुभव एक्सपीरियंस करते हो या फिर प्राप्त करते हो, तो उसको मति ज्ञान कहते हैं। दूसरा ज्ञान जो है श्रुत ज्ञान, शास्त्रों के द्वारा या फिर सिंबल, वर्ड्स, इसके द्वारा अगर नॉलेज को रिवील किया जाता है तो उसको कहते हैं श्रुत ज्ञान। देखो मैं मतलब एक्चुअली ज्ञान हिंदी में बोल देता हूँ, यहाँ पे गनाना लिखा हुआ है तो आप बोलोगे गनाना है तो ज्ञान बोल रहे हैं आप, तो ये पाली में है एक्चुअली गनाना। तो पाली में अगर आपको पढ़नी है तो आप गनाना पढ़ सकते हो, अब जनाना नहीं पढ़ना, जे से नहीं करना, गनाना। तो ये, या फिर आप नॉलेज बोल सकते हो English में या फिर हिंदी में ज्ञान बोल सकते हो, ये ध्यान में रखनी है। नाउ अवधि ज्ञान, ये क्या है, ये विजनरी परसेप्शन, मीन्स अगर कोई बंदा, अगर किसी बंदे के पास ऐसा नॉलेज हो जाए कि वो विजन मीन्स आगे देख पाए, फ्यूचर देख पाए, फ्यूचर में क्या होने वाला है उसकी आशंका उसे उसे पता चल जाए, वो बोल पाए, बता पाए कि हाँ ये हो सकता है फ्यूचर में, तो उस केस में बोलेंगे कि बंदे को अवधि ज्ञान हो गया है। तो मना पर्याय ज्ञान जो होता है ये किस तरह का ज्ञान है? टेलीपैथी नॉलेज मीन्स वैसा ज्ञान जिसके थ्रू आप सामने वाले बंदे की या किसी के माइंड को आप पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, वो क्या सोच रहा है उसको जान सकते हो, उसको बोलते हैं टेलीपैथी ज्ञान या फिर मनाह पर्याय ज्ञान। तो ये ध्यान में रखेंगे। लास्ट ज्ञान जो है, पांचवा ज्ञान, केवल ज्ञान, ये टेम्पोरल ज्ञान है, कालिक ज्ञान है। कालिक में होता है मीन्स टाइम, जैसे आप पास्ट भी बता सकते हो, प्रेजेंट तो आप देख ही रहे हो, फ्यूचर भी बता सकते हो। तो जिसको पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर सबका ज्ञान हो जाए, जिस जो सर्वज्ञानी हो जाए, तो उस केस में क्या बोलेंगे कि इसको केवल ज्ञान हो गया है। तो ये ध्यान में रखनी है, फाइव टाइप्स ऑफ नॉलेज है Jainism में। सो ये जो फाइव टाइप्स ऑफ नॉलेज है, मति ज्ञान, श्रुत ज्ञान, अवधि ज्ञान, मनः पर्याय ज्ञान, केवल ज्ञान, इनमें से केवल ज्ञान जो है ये सबके लिए पॉसिबल नहीं है, सब प्राप्त नहीं कर सकते। इसको सिर्फ जो महापुरुष हैं लाइक महावीरा, वही उन्होंने ही अचीव करा। कैवल्य प्राप्त करने के बाद वो सर्वज्ञानी हो गए। तो ये सबके लिए पॉसिबल नहीं है। जो कॉमन लोग हैं, जो जिनके लिए पॉसिबल नहीं है, वो सर्वज्ञानी नहीं हो सकते। तो अब महावीरा ने बोला कि जब सर्वज्ञानी नहीं हो सकते सारे व्यक्ति, फिर भी क्या होता है, किसी भी मैटर पे आप डिस्कशन करते हो तो आप ऐसे शो करते हो जैसे आपको सब पता है और आप लड़ाई कर लेते हो, विवाद हो जाता है। लेकिन ये गलत है, ऐसा महावीरा का कहना है। महावीरा ने एक थ्योरी दी, बोला कि अगर आप नहीं जानते सब कुछ, अगर आप सर्वज्ञानी नहीं बन सकते, आपको सारी चीज़ें पता नहीं है, तो उस केस में आपको मतभेद नहीं करना चाहिए। आपको एक थ्योरी अपनानी चाहिए जिसको शायद वदा, the theory of maybe या परहैप्स बोला जाता है। तो ये थ्योरी अपनानी चाहिए क्योंकि आप सर्वज्ञानी नहीं हो सकते। फॉर एग्जाम्पल, जैसे Jainism में आप देखोगे चौबीस Tirthankaras है, तो इसमें से मतभेद है कि कौन फाउंडर है Jainism के। महावीरा कुछ बुक में आपको मिलेगा महावीरा फाउंडर है Jainism के, कुछ बुक में आपको मिलेगा जो पहले तीर्थंकर थे ऋषभ देव, वो फाउंडर है। तो आप कंफर्म नहीं बता सकते, अगर बाईस जो शुरू के तीर्थंकर हैं उनके बारे में उतनी जानकारी नहीं है, लेकिन जो सर्वज्ञानी होंगे वो तो पास्ट भी देख सकते हैं, वो पास्ट में उनको पता है क्या हुआ होगा, तो वो बता सकते हैं एग्जैक्टली कि क्या होना चाहिए, क्या आंसर होना चाहिए, ऋषभ देव होना चाहिए या महावीरा। लेकिन हम लोग कभी-कभी रिजिड हो जाते हैं। मान लो आप किसी से डिस्कशन कर रहे हो, आपने बोला कि Jainism का फाउंडर तो महावीरा है, तो अगला बंदा बोला नहीं ऋषभ देव है, तो आप बोलोगे नहीं नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता। आप ऐसे बोल रहे हो जैसे कि आप एकदम कंफर्म हो, और जबकि आपने भी क्या करी है, बुक पढ़ी है, बुक भी कोई लिखा है, वो पास्ट में जा कर के देखा नहीं है। तो इस केस में अगर आप सर्वज्ञानी नहीं हो सकते, आप कंफर्म नहीं हो, आप कहीं कहीं से इंफॉर्मेशन लेकर के बोल रहे हो, तो उस केस में आपको थ्योरी अपनानी चाहिए, द थ्योरी ऑफ मे बी और परहैप्स। तो ये महावीरा के द्वारा दिया गया, जो कॉमन लोग हैं उनको अपनानी चाहिए ताकि उनको प्रॉब्लम नहीं हो किसी भी तरह का। उनका कहना है कि all our judgments are necessarily relative, किसी से रिलेटिव है, कहीं कहीं से इंफॉर्मेशन गैदर करके हम लोग बताते हैं, इन्फॉर्म करते हैं। एग्जैक्ट हमको पता नहीं होता, जैसे बुक से पढ़ा, वीडियो देख लिया, कहीं गूगल पे पढ़ लिया, इस तरह से कुछ करके इन्फॉर्मेशन जो है देते हैं। कंडीशनल है, कभी कोई कुछ बताएगा, कोई कुछ बताएगा, और लिमिटेड है इन्फॉर्मेशन। ऐसा नहीं कि आप आ, कोई ऐसा सोर्स हो जिसको आप एकदम बोल सको कि नहीं नहीं ये सत्य ही होगा, ये सही ही बोल रहा है, तो लिमिटेड है, आप पास्ट में जा कर के नहीं देख सकते। तो इस कारण से आपको क्या करनी है, जैन Jainism में बताया गया, महावीरा के द्वारा बताया गया कि शायद वदा में सात मोड्स ऑफ प्रिडिक्शन है, सप्त भंगी नयवाद, ये पॉसिबल है। मीन्स सात तरह के आंसर पॉसिबल है किसी भी क्वेश्चन के। ये आप ये ध्यान में रखो कि किसी भी क्वेश्चन का आंसर आप पूरी तरीके से कंफर्म होकर के नहीं दो। जैसे एब्सोल्यूट अफर्मेशन या एब्सोल्यूट निगेशन दोनों गलत है। अगर आप बोल रहे हो, अगला बंदा बोल रहा है कि नहीं ऋषभ देव है और आप बोल रहे हो महावीरा है, तो आप एब्सोल्युटली नहीं बोलोगे नहीं महावीरा ही होगा, आप बोलो कि महावीरा भी हो सकते हैं और ये ऋषभ देव भी हो सकते हैं। मीन्स आपने क्या करा, परहैप्स लगा दी, परहैप्स महावीरा या परहैप्स ऋषभ देव, तो ये एब्सोल्यूट नहीं बोला आपने। आप डायरेक्टली या एब्सोल्यूट निगेशन ये डायरेक्टली मना भी नहीं कर सकते कि नहीं नहीं ऋषभ देव होंगे ही नहीं, मे बी ऋषभ देव ही हो, ऋषभ देव के बारे में जानकारी मिल जाए मान लो फ्यूचर में कहीं से, तो फिर उस केस में आप क्या बोलोगे, हाँ मैंने बोला था कि महावीरा है, बट मैंने बोला था परहैप्स महावीरा है, तो परहैप्स आपने लगा दी, तो परहैप्स लगा दी तो वो फ्यूचर में भी आपका सही होगा। आपने बोला था परहैप्स, मैंने बोला था मे बी हो सकते हैं, तो ये आपको अपनानी है द थ्योरी ऑफ मे बी। ये अभी भी अप्लाई हो सकता है, कुछ भी आप बोल रहे हो तो डिस्कशन में फंसने से अच्छा है कि आप ये थ्योरी अपनाओ, किसी से आप बात कर रहे हो, अपने रिलेटिव से, किसी से, क्योंकि आप सर्वज्ञानी नहीं हो तो आप कंफर्म नहीं बोल सकते। आप इवन आप सत्य अगर देख रहे हो, सत्य इन द सेंस डायरेक्टली भी कुछ देख रहे हो, मे बी उसके पीछे भी कुछ सत्य हो, तो इस कारण से आपको ये थ्योरी अपनानी चाहिए, ऐसा महावीरा कहते हैं। और इसको अनेका एक अनेकांतवाद भी बोला जाता है, मीन्स थ्योरी ऑफ प्लूरलिटी।
और मल्टी साइडेड साइडेडनेस मीन्स किसी भी पहलू का बहुत सारा साइड हो सकता है। जैसे बोलते हैं ना एक सिक्के के दो साइड होते हैं, इस तरह से किसी भी क्वेश्चन का बहुत सारा आंसर हो सकता है, किसी भी मैटर का बहुत जरिया हो सकता है, तरीका हो सकता है देखने का। आप कोई भी इशू को, कोई भी जो इंफॉर्मेशन है या कोई भी मुद्दा है उसको अलग अलग तरीके से देख सकते हो, अलग अलग नज़रियों से नज़रिए से देख सकते हो। तो ये जो शायद वदा का थ्योरी है, ये जो theory of may be perhaps है, इसमें महावीरा ने ये बताने की कोशिश करी है। नाउ महावीरा के द्वारा दी गई प्रिंसिपल्स के बारे में देख लेते हैं। महावीरा ने वेदास और वैदिक रिचुअल्स के ऑथोरिटी को रिजेक्ट किया, मीन्स उसके प्रमाण को इन्होंने गलत बताया। फिर ये गॉड को नहीं मानते थे, ऐसा Jainism में आप अगर Jainism फॉलो करते हो तो बोला जाता है कि गॉड जो है वो एग्जिस्ट नहीं करते, मीन्स जो भी Tirthankaras हैं उन्हीं को भगवान माना जाता है, गॉड के एग्जिस्टेंस को इनके प्रिंसिपल में नहीं माना गया है। तीसरा, ये कर्म और ट्रांसमाइग्रेशन में विश्वास रखते थे। इन्होंने बताया कि अगर आप अच्छे कर्म करते हो तो आपको आपके साथ सब चीज़ अच्छा होगा, आपको अच्छा फल मिलेगा। और पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, मीन्स अगर आपने अच्छा कर्म किया पिछले जन्म में किया तो इस जन्म में आपको अच्छी चीज़ें मिलेंगी, आपके साथ अच्छा होगा। और अगर आपने इस जन्म में कुछ गलत किया तो मे बी अगले जन्म में आपको आ, कुछ फेस करना पड़े, आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये ऐसा जो है प्रिंसिपल दिया गया कि कर्म कीजिए, अच्छा कर्म कीजिए तो आपके साथ अच्छा होगा, अगर आपने बुरा करा तो बुरा होगा आपके साथ। फिर इक्वलिटी पे इन्होंने एम्फेसिस दिया, मीन्स इक्वलिटी पे जोर दिया, समानता पे जोर दिया। ये सबको एक समान मानते थे, किसी आ, में डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते थे, चाहे वो मीन्स वर्णा सिस्टम जो उस टाइम पे था तो वर्णा सिस्टम को सिंपली ये लोग नहीं मानते थे, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये सब नहीं मानते थे। सबको इक्वल माना जाता था, सबको इक्वलिटी दी जाती थी, समानता दी जाती थी। नाउ Jain Councils देख लेते हैं। जैसे बुद्धिज्म में हम लोगों ने क्या देखा कि बुद्धा के द्वारा, गौतम बुद्ध के द्वारा जो भी उपदेश दिया गया था, जो भी सिद्धांत, जो भी डॉक्ट्रिन दिया गया था, उसको कंपाइल करने के लिए और फिर उसमें फर्दर अमेंडमेंट के लिए काउंसिल्स किए गए थे, मीटिंग्स किए गए थे। उसी तरह जैन में भी, जैन धर्म में भी क्या हुआ, जो महावीरा ने जो सिद्धांत दी थी उसको कंपाइल करने के लिए या फिर उसमें फर्दर अमेंडमेंट के लिए काउंसिल्स किए गए, Jain Councils. तो पहला जो जैन काउंसिल था, फर्स्ट जैन काउंसिल, वो कब किया गया? 300 बीसी में पाटलिपुत्रा में। पाटलिपुत्रा कहाँ पड़ता है? बिहार में। अभी का जो कैपिटल है बिहार का, पटना, उसी को पहले पाटलिपुत्रा बोला जाता था। चेयरमैन कौन थे? स्थूलभद्र ने चेयर करा था इस काउंसिल को, फर्स्ट जैन काउंसिल को।
और चंद्रगुप्त मौर्य राजा थे उस टाइम पे और ये फॉलोअर थे जैन धर्म का, तो ये आप ध्यान में रख सकते हो। रिजल्ट क्या था, कंपाइल किया गया था बारह अंगाज। ये अंगा क्या है, जो भी महावीरा की जो भी टीचिंग्स थी उसको अंगाज में लिखा गया, तो ट्वेल्व अंगाज थे। नाउ सेकेंड जैन काउंसिल ये किया गया 512 एडी में वल्लाभी में, जो कि गुजरात में पड़ता है। चेयरमैन कौन थे, देवर्धि क्षमा श्रवण। और क्या वर्क क्या था इस जैन काउंसिल में, क्या किया गया, क्या रिजल्ट हुआ, तो फाइनल कंपाइलेशन किया गया ट्वेल्व अंगाज का और उपंगाज भी लिखे गए। इसमें टेक्स्ट के फॉर्म में जो है कंपाइल किया गया, लिखा गया, ताकि आगे जिसे भी Jainism फॉलो करनी है उसके लिए जो भी महावीरा के द्वारा सिद्धांत दिया गया, जो भी डॉक्ट्रिन दिया गया, उसको फॉलो करने के लिए आपके पास रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए। तो इस सेकंड जैन काउंसिल में लिपिबद्ध किया गया, लिखा गया, टेक्स्ट फॉर्म में लिखा गया अंगाज को, और उपंगाज भी लिखा गया, बारह उपंगाज लिखे गए। Now Sects of Jainism देख लेते हैं। एक्चुअली बुक में लिटरेचर पहले है, Jain Literature पहले है, लेकिन Jain Literature समझने के लिए आपको Sects of Jainism की जानकारी होनी चाहिए, तो पहले Sects देख लेते हैं। एक्चुअली दो सौ अंठानवे बीसी में, 298 बीसी के करीब करीब बोल रहा हूँ क्योंकि डेट कहीं कहीं डिफरेंट भी रहता है, एंशिएंट इंडिया में कंट्रोवर्सी ले रहता है जनरली डेट को लेकर के। तो दो सौ अंठानवे बीसी के करीब मगध में, मीन्स साउथ बिहार में अकाल पड़ा, सीरियस फेमाइन देखने को मिला, सूखा पड़ गया, जिसके कारण खेती हुई नहीं, अनाज की कमी हो गई। अब अनाज की कमी हो जाएगी तो ऑब्वियस है जो भी मॉक थे, जैन मॉक जो थे, वो क्या करते थे, भिक्षा मांग के, भीख मांग के खाते थे। तो उस केस में अगर लोगों के पास अनाज नहीं है, वो खुद मर रहे हैं भूख से, उनके पास अन्न नहीं है खाने को, तो उस केस में कैसे वो किसी को भिक्षा देंगे। तो जैन मोक की भी मृत्यु होने लगी। इस कारण से काफ़ी जो नंबर थे जैन मॉक के, वो क्या कर गए, प्रस्थान कर गए वहाँ से, मगध से वो चले गए। कहाँ चले गए, तो डेक्कन में चले गए, साउथ इंडिया में, स्पेशली श्रवण बेलगोला का नाम आपको देखने को मिलेगा। तो वो चले गए और जब वो जा रहे थे उस टाइम पे भद्रबाहु उनके लीडर थे। तो जैन मोक में, मतलब जैन धर्म में क्या था कि लीडर होते थे एक, तो पर्टिकुलर लीडर की अगर बात करें तो भद्रबाहु लीडर थे। और चूंकि चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य डायनेस्टी के राजा थे, मौर्य डायनेस्टी के संस्थापक थे, वो भी जैन धर्म को फॉलो करते थे, तो वो भी भद्रबाहु के साथ वो भी चले गए कहाँ, तो श्रवण बेलगोला, ये ध्यान में रखेंगे। और वो जब चले गए श्रवण बेलगोला तो वहाँ से रिटर्न हुए वो लोग कब, बारह साल बाद। ये एक ग्रुप हो गया जो बारह साल बाद रिटर्न हो रहा है, कहाँ से, साउथ इंडिया से। और एक ग्रुप जो मगध में ही रह गया, उसके लीडर कौन थे, स्थूलभद्र। तो स्थूलभद्र ने बोला कि नहीं, अब मरे चाहे जिए, हम लोगों को रहनी है यहीं पे, मगध में ही रहना है। ये जो है महावीरा का ज़मीन है, महावीरा यहाँ पे रहते थे, तो हम लोग महावीरा की भूमि को नहीं छोड़ सकते। तो जो यहाँ पे रह गए उनके लीडर थे स्थूलभद्र, ध्यान में रखेंगे, जो मगध में रह गया उसके लीडर थे स्थूलभद्र, और जो चले गए साउथ इंडिया उसके लीडर थे भद्रबाहु, और भद्रबाहु के साथ चंद्रगुप्त मौर्य भी चले गए। और वो लोग आए कब, भद्रबाहु और उनके साथ जो मौक थे वो लोग कब आए, बारह साल बाद। चंद्रगुप्त नहीं आए क्योंकि चंद्रगुप्त वहीं पे उन्होंने उनकी मृत्यु हो गई, तो चंद्रगुप्त नहीं आए, लेकिन भद्रबाहु और उनके साथ कुछ मौक जो थे वो आए। जब वो लौटे साउथ इंडिया से तो अब उन्होंने कंप्लीट न्यूडिटी अपना ली थी, मीन्स पूरा शरीर जो था वो वस्त्रहीन था, वस्त्र वो नहीं धारण करते थे। और ये जो था एक एसेंशियल पार्ट ऑफ टीचिंग था महावीरा। उनका मानना था कि वस्त्र भी धारण नहीं करना है, क्योंकि महावीरा क्या बोलते हैं, नन पोसेशन, तो कुछ भी पोजेज नहीं करना है। जबकि जो मगध में रह गए थे, जो मगध में रह गए जो मोक, जो जिसके लीडर स्थूलभद्र थे, उन्होंने क्या करा, वो वाइट क्लोथ पहनते थे। तो इस तरह से दो सेक्ट देखने को मिला Jainism में। एक जो वाइट क्लोथ पहनते थे उनको श्वेतांबर कहा जाने लगा। ये फोटो में आप देख सकते हो कुछ इस तरह का उनका ड्रेस जो है हुआ करता था। और जो पूरा न्यूड हो गए, मैं जो साउथ इंडिया से लौटे तो उन्होंने पूरा वस्त्र जो है वो त्याग दिया, वस्त्र धारण नहीं करते थे, तो वो दिगंबर कहलाए। तो ये ध्यान में रखेंगे, दो सेक्ट में बट गया Jainism. एक था श्वेतांबर जिसके लीडर कौन थे, स्थूलभद्र, और स्थूलभद्र थे श्वेतांबर। ऐसे आप कोरिलेट कर सकते हो। श्वेतांबर, श्वेत में होता है उजला, में जो वाइट क्लोथ पहनते थे, जो उजला वस्त्र पहनते थे, धारण करते थे, उनको श्वेतांबर कहते थे। और एस से ही स्थूलभद्र होता है, तो ये भी कोरिलेट कर सकते हो कि स्थूलभद्र जो है श्वेतांबर्स के क्या थे, लीडर थे। ठीक है, तो वो फोटो में आप देख सकते हो। और भद्रबाहु जो था, भद्रबाहु जो थे ये दिगंबर के लीडर थे। और दिगंबर क्या थे, दिगंबर वे थे जो पूरे तरह से पूर्ण रूप से क्या थे, नग्न थे, मीन्स उन्होंने वस्त्र वो वस्त्र धारण नहीं करते थे। तो ये ध्यान में रखेंगे। नाउ अब Jain Literature देखते हैं, आपको समझ में आएगा। तो Jain Literature में क्या है, जो भी सीक्रेट लिटरेचर है वो श्वेतांबर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि दिगंबर जो थे वो, उन्होंने बोला कि मैं नहीं मानता कि जो भी अभी जो भी टेक्स्ट है वो महावीरा के द्वारा गया जो द्वारा दिया गया जो भी टीचिंग्स है वो नहीं है। एक्चुअली महावीरा ने जो भी सिद्धांत दी, जो भी डॉक्टरीन दी, वो लॉस्ट हो चुका है, वो नहीं है, अभी तक सर्वाइव नहीं किया वो। लेकिन श्वेतांबर मानते हैं कि नहीं, जो भी अभी टेक्स्ट लिखे गए हैं वो महावीरा के टीचिंग्स पे आधारित है और वो महावीरा के टीचिंग्स ही हैं। तो इस कारण से हम लोग श्वेतांबर के बारे में पढ़ेंगे, श्वेतांबर के लिटरेचर के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि दिगंबर तो मानते ही नहीं कि लिटरेचर जो अभी है, जो भी टेक्स्ट फॉर्म में जो भी इंफॉर्मेशन है वो महावीरा का है, ऐसा दिगंबर मानते ही नहीं। वो कहते हैं कि वो लॉस्ट हो चुका है, जो भी टीचिंग्स था महावीरा का वो लॉस्ट हो चुका है, वो नहीं है, उसको नहीं लिखा गया है टेक्स्ट में। तो इस तरह से हम लोग क्या पढ़ेंगे, सेक्रेड लिटरेचर ऑफ श्वेतांबर, जिसको प्राकृत में लिखा गया है और वो अर्धमगधी प्राकृत बोला जाता है, और इसको आप क्लासीफाई कर सकते हो। जैसे Jain Literature की बात करें तो इसको आगम कहा जाता है। तो Jain Literature और टोटल नंबर कितना है, 36, जिसमें 12 अंगाज, 12 उपंगाज, देन 10 परिकरण, 6 छेद सूत्र और 4 मूल सूत्र और 2 जो है वो सूत्र ग्रंथ हो गए। तो ये सारे हैं, ठीक है। सबसे पुरानी जो टेक्स्ट है महावीरा की प्रीचिंग की वो क्या है, 14 पूर्वाज या परवाज आप बोल सकते हो, जो कि पार्ट है ट्वेल्थ अंगा का। ट्वेल्थ अंगा को दृष्टिवदा भी बोलते हैं, तो दृष्टिवदा का ये पार्ट है 14 पूर्वाज या परवाज, तो ये ध्यान में रखेंगे। It is the oldest text of Mahavira's preaching. इसके अलावा इंपॉर्टेंट जैन टेक्स्ट की अगर बात कर ले तो कल्प सूत्रा जो कि भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया, संस्कृत में लिखा गया है ये, कभी-कभी बुक और राइटर भी पूछ लेते हैं, तो ये ध्यान में रखेंगे। Jain लिटरेचर में ये जो इम्पोर्टेंट टेक्स्ट हो गया उसमें से कल्पसूत्रा भी है। इसके अलावा भद्रबाहु चरिता जो कि रत्नानंदी के द्वारा लिखा गया और भद्रबाहु से रिलेटेड ऑब्वियस है, भद्रबाहु चरिता नाम से ही क्लियर है। हेमचंद्र इन्होंने लिखा था परिशिष्टा पर्वन, ये क्या है, it is an appendix of Trishashti Salaka Purusha. तो ये ध्यान में रखेंगे, बुक आपको ध्यान में रखनी है और राइटर, ठीक है। अब देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं Jain Architechture से। जैन, Jainism जो रिलीजन है, जैन धर्म से रिलेटेड जो भी आर्किटेक्चर है उसके बारे में देख लेते हैं। गुम्फाज या केव, गुफा जिसको बोलते हैं, उसमें अगर आप देखोगे तो हाथी गुम्फा हो गया, बाघ गुफा, ये सारे एग्जाम्पल है जो कि उदयगिरी और खंदागिरी का जो हिल है उसमें आपको मिलेगा, उड़ीसा में पड़ता है। और किसने बनवाया था, ये फोटो देख सकते हो आप, ये हाथी गुम्फा का और ये बाघ गुम्फा का। तो ये जो आ, गुफा है, ये जो केव्स हैं, किसके द्वारा बनवाया गया था, खारवेला के द्वारा। खारवेला भी क्या थे, Jainism के फॉलोअर थे, जैन धर्म के अनुयायी थे, तो ये ध्यान में रखेंगे। नाउ दिलवारा टेम्पल्स, ये आ, कुछ टेम्पल का ग्रुप है, 5 टेम्पल का ग्रुप है जिसमें कि आपको कुछ टेम्पल देखने को मिलेगा। विमल व शाही टेम्पल जो कि माउंट आबू राजस्थान में पड़ता है, और तेजपाल टेम्पल, ये इंपॉर्टेंट दो दिया हुआ है तो आप देख लो, वो भी कहाँ पड़ता है, माउंट आबू राजस्थान में, ठीक है। ये फोटो हो गया। नाउ नेक्स्ट टेम्पल में देख लेते हैं गिरनार टेम्पल जो कि गुजरात में पड़ता है, ये फोटो देख रहे हो आप, तो ये भी Jain Architechture है, जैन से रिलेटेड ये टेम्पल है। नेक्स्ट टेम्पल पलिताना, ये फिगर देख सकते हो आप, काफ़ी खूबसूरत है और गुजरात में पड़ता है ये, ये ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट जो Jain Architechture में टेम्पल है वो है पावापुरी टेम्पल, ये रहा फोटो में देख सकते हो आप, ये बिहार में पड़ता है।
नेक्स्ट राजगिरी टेम्पल, ये अभी कहाँ है? बिहार में है, तो ये ध्यान में रखेंगे। नाउ स्टैचू में देख लेते हैं। स्टैचू की अगर बात करें तो इम्पोर्टेंट स्टैचू है स्टैचू ऑफ गोमतेश्वर। गोमतेश्वर को बाहुबली, बाहुबली भी बोलते हैं, तो स्टैचू ऑफ बाहुबली या स्टैचू ऑफ गोमते, गोमतेश्वर, ये फोटो देख सकते हो आप। ये कहाँ पड़ता है? श्रवण बेलगोला, कर्नाटका में। आपको पता है कि फेमाइन आने के बाद, अकाल पड़ने के बाद भद्रबाहु और अपने मोक को लेकर के, अपने जो फॉलोअर थे उनको लेकर के कहाँ गए थे? श्रवण बेलगोला, और उनके साथ चंद्रगुप्त मौर्य भी थे। तो वहीं पे स्टैचू एक आपको देखने को मिलेगा श्रवण बेलगोला। अगर आप कर्नाटका जाते हो या फिर कर्नाटका के ही हो तो आप देख सकते हो, ये काफ़ी विशाल स्टैचू आपको देखने को मिलेगा गोमतेश्वर का, जिनको बाहुबली भी बोलते हैं। नाउ रॉयल पैट्रॉन्स देख लेते हैं, जो नॉर्थ इंडिया के पैट्रॉन्स हुए, जो फॉलोअर हुए Jainism के, उनके बारे में देखते हैं। तो मगध की अगर बात करें तो मगध के जो डायनेस्टीज रही उसमें से नंदा थे, ये फॉलो करते थे। हर्यक डायनेस्टी, इसमें से बिंबिसारा, जातशत्रु, उदायन, ये Jainism के फॉलोअर थे। मौर्यन डायनेस्टी की अगर बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य और हाँ, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसारा और संप्रति, ये जो थे Jainism के फॉलोअर थे। तो ये ध्यान में रखेंगे, कभी-कभी फॉलोअर भी पूछ लिया जाता है कि कौन Jainism के फॉलोअर कौन थे और बुद्धिज़्म के, बुद्धिज़्म ऑलरेडी आप देख चुके हैं। प्रद्योता जो थे अवंती के, तो वो भी फॉलोअर थे Jainism के। देन उदयन, ये सिद्धू सुवीरा के थे और ये भी Jainism के फॉलोअर थे। खारवेला, जो गुफा हम लोगों ने देखा, हाथी गुम्फा या बाघ गुम्फा, इन्हीं के द्वारा बनवाया गया था। ये कहाँ के थे? कलिंगा, उड़ीसा, जो उड़ीसा वाला एरिया है वो कलिंगा कहलाता था उस टाइम पे, तो वहाँ के राजा थे, इन्होंने ही बनवाया था। तो ये ध्यान में रखेंगे, खारबेला भी Jainism के फॉलोअर हैं। फिर साउथ से अगर देखें तो गंगा डायनेस्टी, ये थे Jainism के फॉलोअर। कदम्ब डायनेस्टी से थे। अमोघ वर्षा, ये राष्ट्रकूटा डायनेस्टी से थे, ये भी जैन धर्म के फॉलोअर थे। फिर लास्ट अगर फॉलोअर की बात करें, लास्ट ग्रेट पैट्रोन्स की बात करें अगर Jainism की, तो वो कौन है? सिद्धराज जयसिंह और कुमारपाला, जो कि चालुक्य या फिर सोलंकी डायनेस्टी से ये बिलोंग करते हैं, मतलब करते थे, जो भी आप बोलो। तो जिस तरह मतलब बुद्धिज़्म में हम लोगों ने देखा कि लास्ट जो ग्रेट पैट्रॉन्स थे बुद्धिज़्म के, तो वो क्या थे, आप ऐसे कमेंट में करके बताओ, इसे पता चले आपने देखा है कि नहीं। बाकी दिस वॉज फॉर टुडे। अच्छा लगा तो आप वीडियो के नीचे जा करके लाइक का बटन होगा उस पर लाइक कर सकते हो, और नीचे जाओगे तो कमेंट सेक्शन मिलेगा, उसमें आप लिख सकते हो जो भी आपको बोलना हो, सजेशन देनी हो या वीडियो के बारे में बताना हो, तो लिख करके आप कमेंट के बटन पर क्लिक करके आप कमेंट कर सकते हो। बाकी आगे की वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
और शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको लगे किसी के लिए इम्पोर्टेंट है तो आप ज़रूर शेयर करो। और अपना ध्यान रखिए। बाय।